नमस्कार, मैं हूं वैशाली शेट्टी। खबर महाराष्ट्र में आप सभी का स्वागत है। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे Mumbai से सटे navi mumbai की कोपरखैरणे police के। police ने कैसे शातिर चोर को गिरफ्तार किया है जो बंद घरों का ताला तोड़कर सोने के आभूषण, नकदी और कीमती सामान चुरा कर फरार हो जाया करता था। गिरफ्तार आरोपी का नाम रिजवान उस्मान खान है, जिसकी उम्र 24 साल के आसपास बताई जा रही है। कथित शातिर चोर ने इलाके में कई चोरी की वारदातों को अंजाम दिया था, लेकिन अब इसकी गिरफ्तारी से स्थानीय लोगों को बड़ी राहत मिली है। मामले की जांच में जुटी police ने सीसीटीवी फुटेज और तकनीकी जांच के आधार पर मुंब्रा इलाके से इसे धर दबोचा है। police ने कथित चोर से पूछताछ करने के बाद 5 मामलों का पर्दाफाश किया है और उसके पास से 17 तोले सोने और चांदी के गहने बरामद किए हैं, जिनकी कीमत लाखों में बताई जा रही है। फिलहाल आरोपी police की हिरासत में, जहां उससे लगातार पूछताछ की जा रही है। police अब इस बात का पता लगाने में जुट गई है कि कथित शातिर चोर ने अब तक कितनी वारदातों को अंजाम दिया है।
अ, दो फरवरी के दिन अ, सुबह अ, के दरमियान कोपरखैरणे में एक अ, हाउस ब्रेकिंग का ऑफेंस हुआ था। उसमें कोपरखैरणे police स्टेशन की टीम ने अ, इस संदर्भ में अच्छा ब्रेक थ्रू लेके आरोपी अरेस्ट किया है। इस, इसके पास से लगभग पाँच ऑफेंसेस हमने डिटेक्ट किए हैं। ये जो आरोपी है ये दो तीन जगह वांटेड भी है और इसके खिलाफ अ, बहुत सारे ऑफेंस इसके पहले भी दाखिल है।